हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल Study Home पर। दोस्तों, govt job news के इस वीडियो में आज हम डिस्कस करने वाले हैं हरियाणा टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट 2021 के बारे में। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने हमारा चैनल Study Home अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इसे सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको आगे आने वाली सभी गवर्नमेंट जॉब की न्यूज़ सबसे पहले मिलती रहे। तो दोस्तों, यहाँ पे हरियाणा टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट यानी HTET 2021 के लिए नोटिफिकेशन आउट हो चुका है। इसमें हम वन बाई वन सारी चीज़ें डिस्कस करेंगे। सबसे पहले डिस्कस करते हैं फ़ीस स्ट्रक्चर के बारे में। दोस्तों, ये एग्ज़ाम तीन लेवल पे होता है। तो <clears throat> इसमें अगर आप एससी या फिर फिज़िकली हैंडीकैप्ड कैंडिडेट हैं हरियाणा डोमिसाइल के, तो अगर और आप एक एग्ज़ाम देना चाहते हैं तो पाँच सौ रुपये फ़ीस लगेगी, और दो एग्ज़ाम देना चाहते हैं तो नौ सौ, और अगर तीनों लेवल पे एग्ज़ाम देना चाहते हैं तो आपके बारह सौ रुपये फ़ीस लगने वाली है। दूसरा, for all candidates except SC and physically handicapped को छोड़कर बाकी सभी के से लिया जाएगा। एक एग्ज़ाम के लिए, एक पेपर के लिए हज़ार रुपये, दो पेपरों के लिए अठारह सौ रुपये और तीन पेपरों के लिए चौबीस सौ रुपये। And all candidates outside हरियाणा, और अगर आप हरियाणा से बाहर के हैं तो भी आपकी फ़ीस जनरल कैटेगरी में लगेगी। एक पेपर के लिए हज़ार रुपये, दो पेपर के लिए अठारह सौ रुपये और तीन पेपर के लिए चौबीस सौ रुपये। यहाँ पर सबसे पहले डिस्कस करेंगे हम important dates. Online applications system to start पंद्रह ग्यारह दो हज़ार इक्कीस से, यानी आज ही से ये ऑनलाइन एप्लीकेशन लिए जा रहे हैं। लास्ट डेट है ऑनलाइन एप्लीकेशन की पच्चीस ग्यारह, पच्चीस नवंबर दो हज़ार इक्कीस तक ही फॉर्म लिए जाएंगे। एंड करेक्शन इन पार्टिकुलर्स, अगर कोई करेक्शन करना है आपको ऑनलाइन फॉर्म में तो ये छब्बीस तारीख से लेकर अट्ठाईस तारीख तक किए जाने हैं। और दोस्तों, यहाँ पे सबसे इम्पोर्टेंट बात ये है कि admit cards will not be send by post. आपको एडमिट कार्ड पोस्ट के द्वारा नहीं भेजे जाएंगे, आप ऑनलाइन इन्हें डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों, अब बात करेंगे लेवल्स की। तो ये एग्ज़ाम थ्री लेवल्स पे होता है। नंबर एक, first to fifth primary level के लिए होता है। दूसरा सिक्स टू एट्थ यानी TGT level ten, ten grade teachers के लिए होता है, और पीजीटी पोस्ट के लिए होता है पोस्ट ग्रेजुएट टीचर्स के लिए। तो इस तरह से तीन लेवल्स पे एग्ज़ाम होता है। इसके लिए हम क्वालिफिकेशंस, मिनिमम क्वालिफिकेशन जो होनी चाहिए उसको डिस्कस करेंगे। तो लेवल फर्स्ट के लिए, प्राइमरी लेवल के लिए आपकी मिनिमम क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए?
जो कि पीआरटी कहा जाता है, इसके लिए सीनियर सेकेंडरी यानी कि twelfth with at least fifty percent of marks and passed और appearing in final year of two year diploma in elementary education. Elementary education में आप फाइनल ईयर में होने चाहिए। और दूसरा senior secondary with at least twenty sorry forty five percent marks and passed और अपीयरिंग इन फाइनल, यानी कि पास होना चाहिए या तो एलिमेंट्री एजुकेशन में या फिर दो साल का डिप्लोमा होना चाहिए, और या फिर आपके पास होना चाहिए senior secondary plus senior secondary में फिफ्टी परसेंट मार्क्स होने चाहिए और पास्ड और appearing in final year of four year bachelor of elementary education यानी बी एल एड में आप या तो फाइनल ईयर में होने चाहिए या फिर पास्ड होना चाहिए, या फिर होना चाहिए twelfth with fifty percent marks और passed और appearing in final year of two year diploma in education. Special education का अगर कोर्स है या तो पास होना चाहिए या फिर सेकंड ईयर में आप होने चाहिए। और ग्रेजुएशन एंड पास्ड और appearing in final year of two year diploma in elementary education by whatever name known. और दूसरा है मैट्रिक विद हिंदी या संस्कृत से होनी चाहिए, या फिर सीनियर सेकेंडरी यानी कि हाई स्कूल इंटर और ग्रेजुएशन या post graduation with Hindi as one of the subject होनी चाहिए, यानी कि ग्रेजुएशन पोस्ट ग्रेजुएशन में आपको हिंदी ज़रूर होनी चाहिए एक सब्जेक्ट के रूप में। दूसरा है दोस्तों लेवल टू पे के लिए क्वालिफिकेशन क्या है टीजीटी लेवल के लिए। टीजीटी अगर आप एसएसटी देना चाहते हैं तो आपको बीए या बीकॉम होना चाहिए और दो ईयर का डिप्लोमा होना चाहिए एलिमेंट्री एजुकेशन में, या फिर BA BCom with fifty percent marks and two year bachelor education यानी बीएड होना चाहिए, या फिर होना चाहिए BA BCom with twenty forty five percent marks and two year bachelor education यानी कि बीएड की डिग्री होनी चाहिए आपके पास। और या फिर होना चाहिए सीनियर सेकेंडरी यानी twelfth with fifty percent marks के साथ और four year bachelor degree bachelor diploma होना चाहिए आपके पास एलिमेंट्री एजुकेशन में, यानी बी एल एड होना चाहिए, या फिर सीनियर सेकेंडरी होना चाहिए फिफ्टी परसेंट मार्क्स के साथ और फोर ईयर का बी ए बी कॉम एड होना चाहिए। और दोस्तों इस तरह से और भी क्वालिफिकेशंस दी गई हैं। या टीजीटी साइंस में आप अप्लाई करना चाहते हैं तो बीएससी और टू ईयर का डिप्लोमा होना चाहिए एलिमेंट्री एजुकेशन में, या फिर बीएससी विद 50 परसेंट मार्क्स और two year bachelor in education BEd होनी चाहिए दो साल वाली। और इसके अलावा या फिर BSc with 45 percent marks and two year bachelor in education की डिग्री होनी चाहिए, या फिर बीएससी विद 50 परसेंट मार्क्स और एक ईयर का बीएड स्पेशल एजुकेशन में होना चाहिए आपके पास। ऐसे ही टीजीटी मैथमेटिक्स में आपके पास BA BSc BCom with fifty percent marks के साथ होना चाहिए मैथमेटिक्स में। मैथमेटिक्स एक सब्जेक्ट के रूप में होना चाहिए आपके पास, और टू ईयर डिप्लोमा होना चाहिए एलिमेंट्री एजुकेशन में, या फिर होना चाहिए B A B S C B com with forty five percent marks and as well as fifty percent marks in mathematics. Mathematics में फिफ्टी परसेंट मार्क्स होने चाहिए एक सब्जेक्ट के रूप में आपके पास। तो इसी तरह से दोस्तों सब्जेक्ट वाइज यहाँ पे ये सारी डिटेल्स दी गई हैं। टीजीटी इंग्लिश के लिए क्या होना चाहिए और टीजीटी हिंदी के लिए अगर आप अप्लाई करने हैं तो आपकी क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए, ये सारी डिटेल दी हैं। दोस्तों आप सारा ये विज्ञापन पढ़ सकते हैं, हम इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दे देंगे, वहाँ से डाउनलोड करके आप इसे पूरा पढ़ सकते हैं। तो इसके बाद आता है दोस्तों लेवल थ्री पीजीटी। पीजीटी की मिनिमम क्वालिफिकेशन हम डिस्कस करेंगे यहाँ पे। लेवल थ्री पीजीटी यानी पोस्ट ग्रेजुएट टीचर में आप अप्लाई करना चाहते हैं तो ये किस किस सब्जेक्ट के लिए भरा भर सकते हैं? English, Hindi, geography, geography and home science, sociology, psychology, Punjabi, Urdu and history के लिए। तो अगर आप पीजीटी पॉलिटिकल साइंस में आप अगर पढ़ना चाहते हैं तो मिनिमम क्वालिफिकेशन आपकी वैसे सभी सब्जेक्ट के लिए यहाँ पे क्या होनी चाहिए, पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री होनी चाहिए आपके पास, मास्टर डिग्री होनी चाहिए जो सब्जेक्ट में आप अप्लाई कर रहे हैं फिफ्टी परसेंट मार्क्स के साथ, और बीएड होना चाहिए। दूसरा मैट्रिक विद यानी कि हाई स्कूल विद हिंदी और संस्कृत होनी चाहिए, या फिर सीनियर सेकेंडरी यानी ट्वेल्थ और ग्रेजुएशन या पोस्ट ग्रेजुएशन में हिंदी आपके पास होना चाहिए। तीसरा है कंसिस्टेंट गुड एकेडमिक रिकॉर्ड आपके पास होना चाहिए। तो आप पॉलिटिकल साइंस में पीजीटी के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो एमए पॉलिटिकल साइंस होना चाहिए आपके पास, या फिर MA public administration with fifty percent marks होना चाहिए और बीएड होना चाहिए आपके पास रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी से।
और दूसरा मैट्रिक में हिंदी होनी चाहिए या संस्कृत होनी चाहिए, ये सब दिया हुआ है। दूसरा पीजीटी संस्कृत में आप करना चाहते हैं और आप पीजीटी बायोलॉजी में अगर करना चाहते हैं तो इनके लिए अलग अलग सब्जेक्ट वाइज दिया है। जैसे आप पीजीटी फिजिक्स में करना चाहते हैं तो एमएससी फिजिक्स होना चाहिए या फिर एमएससी अप्लाइड फिजिक्स होना चाहिए, न्यूक्लियर फिजिक्स या electronic science, electronics with 50% marks और बीएड होना चाहिए। दूसरा मैट्रिक्स विद हिंदी और संस्कृत होना चाहिए हाई स्कूल लेवल पे आपके पास, या फिर सीनियर सेकेंडरी यानी कि इंटर में या ग्रेजुएशन में आपके पास होना चाहिए हिंदी। और कंसिस्टेंट गुड एकेडमिक रिकॉर्ड होना चाहिए, आपके, आपका जो एकेडमिक रिकॉर्ड है आपके मार्क्स अच्छे होने चाहिए। ऐसे ही पीजीटी केमिस्ट्री के लिए एमएससी केमिस्ट्री और बायोकेमिस्ट्री, इस तरह से सब्जेक्ट वाइज ही अलग अलग डिटेल्स दी गई हैं, आप इन्हें पूरा थोरोली पढ़ सकते हैं। और अब बात करेंगे scheme and structure of test की, कि टेस्ट किस तरह से होगा। दोस्तों यहाँ पे all questions in HTET will be multiple choice type questions होंगे। चार विकल्प दिए जाएंगे जिनमें से आपको एक चूज करना होगा और there shall be no negative marking, negative marking नहीं होगी। तो वन बाय वन हम लेवल वन का पहले डिस्कस करेंगे। For become becoming teacher for class one to five का अगर टीचर बनना चाह रहे हैं प्राइमरी टीचर, तो उसके लिए क्या होगा सिलेबस देखिए। इसमें ये पांच सेक्शन होंगे, पांच सेक्शन हैं इस तरह से, और ये डेढ़ सौ मार्क्स के क्वेश्चंस होंगे, डेढ़ सौ क्वेश्चन होंगे। कैसे होंगे? नंबर एक होगा चाइल्ड डेवलपमेंट एंड पेडागोजी, ये तीस क्वेश्चन होंगे तीस नंबर के। दूसरा होगा लैंग्वेज, लैंग्वेज में हिंदी के पंद्रह एमसीक्यू होंगे और पंद्रह एमसीक्यू होंगे इंग्लिश के, तो इस तरह से तीस एमसीक्यूज होंगे तीस नंबर के। तीसरा होगा जनरल स्टडीज़, जनरल स्टडीज़ में आपके, आपसे क्या पूछा जाएगा? जनरल स्टडीज़ में तीस नंबर के क्वेश्चन होंगे, तीस, तीस ही मार्क्स के होंगे, और इसमें क्वांटिटिव, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड के दस नंबर होंगे, रीजनिंग एबिलिटी के दस नंबर होंगे, दस क्वेश्चन होंगे, और हरियाणा जीके और अवेयरनेस के दस क्वेश्चन होंगे। इस तरह से तीस क्वेश्चन होंगे। चौथा सेक्शन होगा मैथमेटिक्स का, मैथमेटिक्स में तीस क्वेश्चन होंगे तीस नंबर के, और एनवायरमेंटल स्टडीज़ पांचवा सेक्शन होगा पर्यावरण अध्ययन का, इसमें आपसे तीस क्वेश्चन पूछे जाएंगे, यानी कुल मिला के डेढ़ सौ क्वेश्चन पूछे जाएंगे, डेढ़ सौ नंबर का होगा ये question. Nature and standards of question, question किस तरह के होंगे और स्टैंडर्ड क्या होगा, आइए जानते हैं। दोस्तों the test item on child development and pedagogy will focus on educational pedagogy of teaching and learning relevant to age group. छः से ग्यारह के एज ग्रुप के लिए टीचिंग या एजुकेशनल पेडागोजी आपसे पूछी जाएगी।
दूसरा, test item of language Hindi और English will focus on preference proficiencies related to medium of instruction, यानी कि जो पेपर होगा वो दोनों उसमें होगा, हिंदी और इंग्लिश में। और the question in the test for level one will be based on the topic of the prescribed syllabus of for class one to five, but their difficulty standard as well as linkage could be up to the secondary stage, यानी कि हाई स्कूल लेवल का ये होगा। वैसे वन टू फाइव के लिए है, लेकिन ये सेकेंडरी यानी कि हाई स्कूल लेवल का होगा। क्वालिफाइंग मार्क्स, क्वालिफाइंग मार्क्स की बात करें तो यहाँ पे क्वालिफाइंग मार्क्स होंगे for category except S C और डिफरेंटली एबल्ड, यानी दिव्यांगजनों को छोड़कर सिक्सटी परसेंट मार्क्स आपके होने चाहिए, यानी कि नब्बे नंबर पे आप पास हैं। और एस सी, एस सी और दिव्यांगजन के लिए पचपन परसेंट मार्क्स पे आप पास होंगे बयासी नंबर पे। और for scheduled caste and differently abled for other state, other state से हैं आप तो जनरल में काउंट किए जाएंगे, तो आपको नाइन्टी मार्क्स लाने होंगे। दूसरा है level second, level second for becoming teacher for classes six to eight, tenth grade teacher के लिए जो सिलेबस है वो इस तरह से है। इसमें भी पहला सेक्शन है चाइल्ड डेवलपमेंट एंड पेडागोजी का, तीस नंबर के तीस क्वेश्चन होंगे। और लैंग्वेजेस में हिंदी के पंद्रह और इंग्लिश के पंद्रह क्वेश्चन होंगे, तीस क्वेश्चन होंगे। जनरल स्टडीज़ में वही सेम दस क्वेश्चन मैथ के होंगे, दस रीजनिंग के और दस हरियाणा जी के और अवेयरनेस के होंगे। और सब्जेक्ट स्पेसिफिक एज ऑप्टेड, यानी कि जो सब्जेक्ट आप चूज़ करते हैं उस सब्जेक्ट में से साठ क्वेश्चन पूछे जाएंगे। मान लीजिए आप टीजीटी मैथ के लिए कर रहे हैं तो साठ क्वेश्चन मैथ के पूछे जाएंगे और ये साठ नंबर के होंगे। या फिर टीजीटी एसएसटी के लिए कर रहे हैं तो एसएसटी से साठ क्वेश्चन पूछे जाएंगे और साठ नंबर के होंगे ये। और दोस्तों अगर इनके लेवल की बात करें तो ये मतलब इनका ये पैडागॉजी वाले जो क्वेश्चंस हैं वो ग्यारह से सोलह साल की बच्चे के हिसाब से पूछे जाएंगे। ग्यारह से सोलह साल के बच्चे पर आप टीचिंग स्किल्स को कैसे यूज़ करते हैं उसके हिसाब से। और इसके अलावा देखिए, the question in the test for level second will be based on the topics of prescribed syllabus, जो हमने डिस्कस करा उस पर होंगे, लेकिन बट दे ये छः से दस तक के लिए होता है वैसे, but their difficulty standard as well as linkage could be up to the senior secondary stage, यानी ट्वेल्थ लेवल का स्टैंडर्ड होगा क्वेश्चंस का जो आपसे पूछे जाएंगे। क्वालिफाइंग मार्क्स वही हैं, अगर आप जनरल कैंडिडेट हैं तो आपको उससे सिक्सटी परसेंट मार्क्स की उम्मीद की जाती है। 90 नंबर पे आप पास होते हैं और एससी कैंडिडेट हैं या फिर फिजिकली डिसेबल्ड कैंडिडेट हैं तो बयासी नंबर पर पास हैं आप। और एस सी एस टी यानी कि जो अदर स्टेट के कैंडिडेट हैं उन उन वो भी सिक्सटी नंबर पे पास होंगे, सॉरी सिक्सटी परसेंट पे पास होंगे। आप बात करेंगे पोस्ट ग्रेजुएट टीचर यानी पीजीटी के लिए। पीजीटी के लिए सिलेबस इस तरह से है, ये भी डेढ़ सौ नंबर का होगा, two and half year half hour का। तो इसमें सबसे पहला सेक्शन वही चाइल्ड डेवलपमेंट एंड पेडागोजी, तीस नंबर के क्वेश्चन होंगे, तीस नंबर तीस और लैंग्वेज हिंदी के पंद्रह क्वेश्चन होंगे, इंग्लिश के पंद्रह क्वेश्चन होंगे, इस तरह से तीस क्वेश्चन तीस नंबर के होंगे। जनरल स्टडीज़ में बिल्कुल सेम वही पहले की तरह। और जो चौथा सेक्शन है सब्जेक्ट स्पेसिफिक एज ऑप्टेड, यानी आपसे ने जो सब्जेक्ट चूज़ किया है वो सब्जेक्ट से आपसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे। सिक्सटी क्वेश्चन पूछे जाएंगे सिक्सटी नंबर के, डेढ़ सौ नंबर का यानी कुल मिला के पेपर होगा। और बात करेंगे इसके डिफ़िकल्टी लेवल की, तो दोस्तों question questions will in the test will be based on the topics of the prescribed syllabus of the board of school education Haryana for class nine to twelfth. वैसे क्वेश्चन तो होंगे नाइन्थ से ट्वेल्थ तक के लिए, लेकिन ये इनका लेवल होगा पोस्ट ग्रेजुएशन लेवल का। तो और क्वालिफाइंग मार्क्स की बात करें तो क्वालिफाइंग मार्क्स वही हैं जो पहले वाले सभी सेक्शंस के लिए थे। दोस्तों अब बात करेंगे स्केड्यूल ऑफ एग्जामिनेशन कब होना है। डेट ऑफ टेस्ट है 18 दिसंबर 2021 और 19 दिसंबर 2021। लेवल फर्स्ट सेकंड थर्ड तीनों के लिए as per admit card timing होगी और ड्यूरेशन होता है डेढ़ घंटे का, सॉरी डेढ़ घंटे नहीं ढाई घंटे का ड्यूरेशन होगा, डेढ़ सौ मिनट का। और language of question papers, all question except those concerning language subject will be bilingual, यानी कि पेपर दोनों लैंग्वेज में होगा, हिंदी और इंग्लिश में। दोस्तों बात करेंगे अंत में एग्जामिनेशन सेंटर्स के बारे में। तो the board of school education Haryana reserves the right to create examination centre everywhere anywhere in the state of Haryana as well as outside Haryana, यानी कि ये बोर्ड को राइट है कि वो हरियाणा के अंदर और हरियाणा के बाहर कहीं भी सेंटर्स रख सकता है। और however efforts will be made, जबकि <clears throat> प्रयास किए जाएंगे कि एग्जामिनेशंस सेंटर जो हों होम डिस्ट्रिक्ट में ही हों, आपके गृह जनपद में ही आपका एग्ज़ाम सेंटर होगा आपके एड्रेस को देखते हुए। दूसरा है एप्लीकेशन प्रोसीजर, ऑनलाइन एप्लीकेशन जो लिए जाएंगे वो किस तरह से आप अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों आपको सबसे पहले एप्लीकेशन फॉर्म भरना है, फिर अपलोड इमेजेस करना है, फ़ी पेमेंट करना है और कंफर्मेशन पेज आपको भरना है। प्लीज़ <clears throat> तो इसके लिए आप ऑनलाइन एप्लीकेशन भर सकते हैं हरियाणा हरियाणा टेट डॉट इन पर जाकर। पंद्रह ग्यारह दो हज़ार इक्कीस के शाम चार बजे से भरे जा रहे हैं और ये पच्चीस ग्यारह दो हज़ार इक्कीस तक भरे जाएंगे। और दोस्तों, इसके अलावा हम एक इम्पोर्टेंट चीज़ आपसे डिस्कस करेंगे, mode of examination. Mode of examination होगा ये, मतलब पेन पेपर टाइप का क्वेश्चन वो है, ऑनलाइन पेपर वो नहीं है एग्ज़ाम, ये पेन पेपर बेस्ड एग्ज़ाम है। और अगला है एडमिट कार्ड ऑनलाइन। तो admit cards admit cards will not be send by post, post के द्वारा नहीं भेजे जाएंगे एडमिट कार्ड। आप एडमिट कार्ड एच टेट की official website Haryana TET dot in पर जाकर आठ बारह दो हज़ार इक्कीस से इनको डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों, इस तरह से हमने इसमें <clears throat> सारी चीज़ें डिस्कस की वन बाय वन। लेकिन अगर <clears throat> अभी भी आपका कोई डाउट है तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं। साथ ही ये विज्ञापन हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाकर वहाँ से डाउनलोड करके पूरा पढ़ सकते हैं। तो दोस्तों, हमारे वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। हमारे वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर अच्छा लगा हो तो आप इसे लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। साथ ही हमारा चैनल Study Home सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि आपको सभी गवर्नमेंट जॉब की न्यूज़ सबसे पहले मिलती रहे। धन्यवाद।